हेलो फ्रेंड्स, आज फिर से मैं एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ अपने YouTube channel S R Sachin S R में। तो यहाँ पर आ जाए komaki की XGT x5। जी हाँ फ्रेंड्स, और यहाँ पर जो आपको देखने को मिलता है ये आपका फ्रंट लुक है जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको साइड में komaki का लोगो देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही अच्छा और अट्रैक्टिव लुक से बनाया गया है। और ये जो कलर कॉम्बिनेशन है ये है ग्रानियस ब्लैक एंड सिल्वर। जी हाँ फ्रेंड्स, और यहाँ पर आप देख सकते हैं साइड जो लुक है वो कुछ इस प्रकार देखने को मिलता है। और ये है एक हैंडीकैप electric scooter. जी हाँ फ्रेंड्स, और आइए इसका फुल रिव्यू शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपको जो देखने को मिलता है वो है ट्यूबलेस टायर, अलाई व्हील, और यहाँ पर जो अलाई व्हील के कट्स हैं वो भी काफ़ी अट्रैक्टिव बनाए गए हैं। जो बिट क्वालिटी है टायर्स की वो भी काफ़ी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी दे रखी है। यहाँ पर आप लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे चैनल को अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं फिर से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे व्हील्स जो कि सिल्वर कलर फिनिश से देखने को मिलता है। ये क्रोम सिल्वर कलर फिनिश है। और जो ये है ये है आपके डिस्क ब्रेक सिस्टम देखने को मिलता है, जो कि अंदर की साइड आपको डिस्क ब्रेक सिस्टम देखने को मिलता है। ये एक बहुत ही अच्छी electric scooter होने वाली है जो कि हैंडीकैप से रिलेटेड है। यहाँ पर आप देख सकते हैं चेचिस भी काफ़ी मजबूत और अच्छी क्वालिटी की बनाई गई है। डबल साकर देखने को मिलता है और ये komaki की XGT x5 है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इसकी की है वो भी काफ़ी अट्रैक्टिव है। डबल सेंसर लॉक सिस्टम देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक पैडल देखने को मिलता है जिससे आप डिस्क ब्रेक को चला या फिर रोक सकते हैं। अभी इसकी बात करी जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी प्रीमियम लुक देता है और यहाँ पर डिस्क ब्रेक आपको लॉकिंग सिस्टम भी देता है। यहाँ पर आप फ्रंट लुक की बात करें तो दोनों साइड आपको इंडिकेटर देखने को मिलता है और जो हैंडल की बात करें तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। Horn button, indicator button, upper dipper button, LCD के नीचे komaki का लोगो और यहाँ पर LED headlamp, on off switch, three gear step mode, reverse button and service button. जी हाँ friends, first gear, second gear और थर्ड गियर। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर रिवर्स बटन और Service बटन भी दे रखी है। की अनलॉक, लॉक और डिग्गी ओपन करने की भी की आपको फ्रंट में ही देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बूट स्पेस काफ़ी ज़्यादा है और काफ़ी बड़ा भी है boot space. NCV cut off system, boot space, LED lamp जो कि आप देख सकते हैं ये आपका नाइट विजन में काफ़ी अच्छा वर्क करता है।
साइड पैनल की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको komaki का एक लोगो देखने को मिलता है। साइड से आपको एक टायर के ऊपर आपको एक कवर देखने को मिलता है जिसमें आपको एलईडी छोटे-छोटे कलर्स देखने को मिलते हैं येलो कलर्स के। और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा शेप बनाया गया है जो कि हैंडीकैप माउंट है। और अब इसके मोटर परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो टायर है ये काफ़ी अच्छी ग्रिप क्वालिटी का है। यहाँ पर आप मोटर परफॉर्मेंस की बात करें तो ये एक ई रिक्शे वाली मोटर है जो कि आप देख सकते हैं 60 वोल्ट बहत्तर वोल्ट की मोटर देखने को मिलती है आपको। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ 60 वोल्ट बहत्तर वोल्ट की मोटर देखने को मिलती है जो कि ई रिक्शे में बहुत अच्छा वर्क करती है। वही मोटर इलेक्ट्रिक सेगमेंट में प्रयोग करी गई है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये भी काफ़ी एक अच्छी मोटर है जो कि आप इसमें कितना भी वजन लाद दीजिए लेकिन ये आपको बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देगी। komaki की XGT X5। आपको ये रिव्यू कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आपको परचेज़ करनी है तो आप डिस्क्रिप्शन लिंक में नंबर दे रहा हूँ, वहाँ पर आप जा कर के विजिट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर पीछे आपको komaki का लोगो, बैकलाइट और इंडिकेटर सिस्टम देखने को मिलता है। साइड पैनल की बात करी जाए तो देख सकते हैं चेचिस की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, डबल साकर के साथ दे रखा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा शेप दे रखा है, गद्दी स्पेस भी काफ़ी ज़्यादा है दो लोगों के लिए। और ये है एक अलाय व्हील जो कि इसमें बहुत ही अच्छी चीज़ जो मुझको लग रही है वो है अलाय व्हील, वो भी डिस्क ब्रेक के साथ। जी हाँ फ्रेंड्स, फिर तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा डिस्क ब्रेक इसमें पहले से इंस्टॉल है जो कि आप बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस पाने वाले हैं और आपको बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। दोनों साइड आपको डिस्क।